Welcome friends हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। तो फ्रेंड्स पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। पहले अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को, उसके बाद ही आंसर दें। क्वेश्चन को पढ़ें। The total capacity of the urinary bladder is, the total capacity urinary bladder is, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। मूत्राशय की कुल क्षमता कितनी होती है? ठीक है, मूत्राशय की जो कुल क्षमता है वो कितनी होती है? 0.5 लीटर, 1 लीटर, 1.5 लीटर या फिर 2 लीटर। आपको बताना है जो आपके मूत्राशय है, ब्लैडर है, उसकी कुल क्षमता कितनी होती है। तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ा होगा आपने कई बार ये क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा। ठीक है, 1 लीटर होती है। जो मूत्राशय की जो क्षमता होती है वो 1 लीटर की होती है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर की कुल क्षमता टोटल कैपेसिटी लगभग 1 लीटर होती है। यूरिनरी ब्लैडर की जो कुल क्षमता होती है वो कितनी होती है? लगभग 1 लीटर की होती है। फ्रेंड जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि आपका ये जो आपका ब्लैडर है इसकी जो क्षमता होती है ये 1 लीटर की होती है। ठीक है, 1 लीटर की इसकी क्षमता होती है, 1 लीटर की इसकी क्षमता होती है। और आपको जब बहुत तेज मूत्र त्यागने की इच्छा होती है तो वो जब 600 एम एल मूत्र, ठीक है, इसमें भर जाता है, इकतीस होता है, कलेक्ट हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, तो आपको बहुत तेज़ी से मूत्र त्यागने की क्या होती इच्छा होती है। यहाँ पे कितना 600 एम एल, जब 600 एम एल यहाँ पे जो मूत्र है वो इकट्ठा हो जाता है तब आपको बहुत तेज़ी से मूत्र त्यागने की इच्छा होती है, बट इसकी जो कैपेसिटी होती है वो 1 लीटर की होती है। तो चलिए हम पढ़ते हैं next question. An irresistible urge to void urine occurs when bladder volume increase to. बताएं, देखिए अभी मैंने जस्ट जो क्वेश्चन बताया है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। An irresistible urge to void a urine occurs when bladder volume increase to. Question कह रहा है कि मूत्र त्यागने की तीव्र इच्छा तब होती है जब मूत्राशय की मात्रा बढ़ जाती है। अभी मैंने जो बताया था क्वेश्चन, सेम वही क्वेश्चन है। ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसी वजह से मैंने क्वेश्चन बताया था वहाँ पे कि जब आपका जो मूत्राशय है उसमें जब आपके ब्लैडर पे 600 एम एल, ठीक है, 600 एम एल जब मूत्राशय बढ़ जाता है, ठीक है, मतलब क्षमता, टोटल क्षमता कितनी है, एक मतलब एक लीटर की क्षमता है, और एक लीटर की जब क्षमता है तो उसमें जब 600 एम एल मूत्र हो जाता है तो आपको मूत्र त्यागने की तीव्र इच्छा होती है, बहुत तेज़ी से इच्छा होती है कि मूत्र को बाहर कर दें, ठीक है, यूरिन को बाहर कर दें। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी आपका राइट होगा, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक। तो यहाँ पे हम देखते हैं एक्सप्लेन, सॉरी यहाँ पे एक्सप्लेन हमने नहीं दिया है, वैसे एक्सप्लेन की कोई ज़रूरत नहीं थी इसमें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन को पढ़ें अच्छे से। क्वेश्चन नंबर तीन है, सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ें अच्छे से क्वेश्चन को। Urine is transported to the bladder by, simple question है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Urine is transported to the bladder by, guess करें। कहा जाए क्वेश्चन कह रहा है कि मूत्र को मूत्राशय तक पहुंचाया जाता है। अब ये किसके द्वारा मूत्र को मूत्राशय तक पहुंचाया जाता है, तो आपको बताना है यहाँ पे क्या राइट होगा इसका। ऑप्शन बी यहाँ पे, ऑप्शन बी आपका राइट होगा, contraction of ureters. Urine is transported to the bladder by, कि मूत्र को मूत्राशय तक किसके द्वारा पहुंचाया जाता है, तो ये मूत्रवाहिनी का जो संकुचन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, यूरेटर्स। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, ठीक है, एक्सप्लेन देख लें कि you ureter urine को किडनी से ब्लैडर तक मस्कुलर वाल के पेरिस्टल्टिक पेरिस्टल्टिक कॉन्ट्रैक्शन द्वारा ले जाता है। जो यूरेटर्स होते हैं वो यूरिन को किडनी से ब्लैडर तक मस्कुलर वाल के पेरिस्टल्टिक कॉन्ट्रैक्शन के द्वारा ले जाते हैं। अब आप हम पिक्चर के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि आपके जो यूरेटर्स होते हैं वो क्या हैं या फिर कहाँ पे होते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम पिक्चर के माध्यम से समझते हैं कि देखिए आपकी ये जो किडनी है ये आपकी किडनी होगी और ये आपके यूरेटर्स हैं, ठीक है। जो आपके यूरेटर्स हैं वो किडनी के माध्यम से ब्लैडर तक मूत्र को ले जाते हैं, ठीक है। ये किडनी के माध्यम, ठीक है, ये आपका जो किडनीज हैं, किडनी यहीं से तो आपका जो मूत्र है ये जो यूरिन आपका फिल्टर होकर यूटे यूरेटर के माध्यम से, ये जो आपके यूरेटर्स हैं इन्हीं को यूरेटर कहा जाता है, ये यूरेटर्स हैं इनके माध्यम से मूत्र जो है वो आपके मूत्राशय तक जाता है अर्थात ब्लैडर तक जाता है, और ब्लैडर से फिर यूरेथ्रा के द्वारा क्या होता है, ये बाहर हो जाता है, ठीक है। अब जब तीव्र इच्छा आपको होती है तो आपको जब 600 एम एल जो यहाँ पे 600 एम एल मूत्र जब यहाँ पे हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, कलेक्ट हो जाता है, तब आपको बहुत तेज़ी से पेशाब लगती है, ठीक है, मूत्र त्यागने की इच्छा होती है, तीव्र इच्छा होती है। तो जब 600 एम एल होता है तब आपको तीव्र मतलब तीव्र इच्छा होती है मूत्र त्यागने की, और जो इसकी जो क्षमता होती है, कैपेसिटी जो होती है, ठीक है, वो वन लीटर की होती है, एक लीटर की इसकी कैपेसिटी अर्थात क्षमता होती है।
अब क्वेश्चन को पढ़ें। क्वेश्चन नंबर चार है आपकी स्क्रीन पर। Multiple small renal calculi patient को नर्स इंस्ट्रक्ट करेगी, क्या निर्देश देगी? पढ़ें अच्छे से। एकाधिक छोटे गुर्दे की जो पथरी के रोगी को नर्स क्या निर्देश देगी? छोटे गुर्दे की पथरी के रोगी को नर्स निर्देश देगी। Multiple small renal calculi patient को नर्स इंस्ट्रक्ट करेगी। तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है, कई बार आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। तो आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, to take plenty, to take plenty of fluids and ambulate. तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सॉरी यहाँ पे आंसर तो मैंने बता ही दिया है, ठीक है। To take plenty of fluids and ambulate, खूब सारे तरल पदार्थ लेना और घूमना, ठीक है, खूब सारे तरल पदार्थ लेना और एम्बुलेट करना, ठीक है, घूमना। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि इन्फेक्शन को रोकने तथा मल्टीपल स्मॉल स्टोन के निकलने को फैसिलिटेट करने के लिए क्लाइंट को प्रचुर मात्रा में फ्लूइड तीन हज़ार M L per day, three thousand M L per day लेने की, लेने के लिए इनकरेज किया जाता है, ठीक है, उत्साहित किया जाता है या करना चाहिए। इन्फेक्शन को रोकने तथा मल्टीपल स्मॉल स्टोन के निकलने को फैसिलिटेट करने के लिए क्लाइंट को प्रचुर मात्रा में फ्लूइड, ठीक है, तीन सौ एम एल पर डे, ठीक है, जो आपका फ्लूइड है, तरल पदार्थ है, उसको तीन, सॉरी यहाँ पे तीन हज़ार एम एल है, ठीक है, three thousand M L per day लेने के लिए इनकरेज किया जाता है, ठीक है, इनकरेज करना चाहिए, उसे उत्साहित करना चाहिए। अब यहाँ पे हम अगला पॉइंट देखते हैं कि also early ambulate to promote passage of stone, ठीक है, यहाँ पे कहा जा रहा है साथ ही पथरी को बाहर निकालने के लिए जल्दी जल्दी घूमें, ठीक है, एम्बुलेट करते हैं, साथ ही पथरी को निकालने के लिए जल्दी जल्दी एम्बुलेट करते हैं, ठीक है, प्रमोट करना। तो क्वेश्चन को पढ़ें। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके स्क्रीन पर, सिंपल क्वेश्चन है, सभी पूछे गए क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। निम्न में से कौन सी वॉलेंटरी व इनवॉलेंटरी मसल्स, देखिए यहाँ पे स्पेस है बट क्वेश्चन को टाइप करते वक्त स्पेस नहीं दिया गया, ठीक है, इनवॉलेंटरी से होने वाली यूरिनेशन की प्रोसेस है।
कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी वॉलेंट्री व इनवॉलेंट्री मसल्स से होने वाली यूरि, यूरिनेशन की प्रोसेस है। अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन सी स्वैच्छिक और अनैच्छिक मांसपेशियों से होने वाली पेशाब की प्रक्रिया है। अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे मिक्चुरेशन प्रोसेस, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, मिक्चुरेशन प्रोसेस। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि बॉडी में से यूरिन के निकलने को यूरिनेशन अर्थात मिक्चुरेशन कहा जाता है। बॉडी में से, शरीर में से पेशाब के रिसने को पेशाब कहा जाता है। ठीक है, पेशाब के रिसाव या पेशाब के निकलने को, ठीक है, बाहर होने को क्या कहा जाता है, यूरिनेशन कहा जाता है। ठीक है, मिक्चुरेशन कहते हैं बॉडी, बॉडी में से यूरिन के निकलने को यूरिनेशन अर्थात मिक्चुरेशन कहते हैं। अगला पॉइंट है कि मिक्चुरेशन की प्रोसेस दोनों वॉलेंट्री एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर, ठीक है, स्फिंक्टर व इनवॉलेंट्री इंटरनल यूरेथ्रल स्फिंक्टर, देखिए मसल्स द्वारा संपादित की जाती है। कहा जा रहा है कि पेशाब करने की प्रक्रिया दोनों स्वैच्छिक अर्थात बाहरी मूत्र दबा दबाव वाला यंत्र और क्या कहते हैं कि अनैच्छिक आंतरिक मूत्र मूत्र मार्ग दबाव वाला यंत्र मांसपेशियों के द्वारा जाती है, संपादित की जाती है। ठीक है, मसल्स के द्वारा संपादित की जाती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपकी स्क्रीन पर, सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ें इसको अच्छे से। देखिए अभी आप पढ़ चुके हैं ये क्वेश्चन, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्या कहा जा रहा है कि into human body which organ number is one. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Into human body which organ number is one. कहा जा रहा है कि मानव शरीर में किस अंग की संख्या एक होती है, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। मानव शरीर में किस अंग की संख्या एक होती है, तो देखिए यहाँ पे लंग्स, दो दो लंग्स होते हैं, दो किडनी होते हैं, अब ओवरी, दो अंडाशय भी होते हैं, जोड़े में होते हैं ना, दो जो अंडाशय होते हैं आपके दो, ये भी जोड़े में होते हैं। ठीक है, बट ये जो आपका यूरिनरी ब्लैडर्स है, ठीक है, मूत्राशय तो आपका एक ही होता है ना। ठीक है, जो आपके मूत्राशय जिसे आपके ये थैलीनुमा होता है, ठीक है, ये आपका मूत्राशय तो सिर्फ एक ही होता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। एक्सप्लेन देख लें कि यूरिनरी ब्लैडर के अलावा अन्य सभी अंग जो होते हैं पेयर्स में होते हैं अर्थात जोड़े में होते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर सात है, बॉडी में वाटर और सोडियम का रेगुलेशन किसकी एक्शन के द्वारा होता है। बॉडी में वाटर और सोडियम का रेगुलेशन किसकी एक्शन के द्वारा होता है, आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है।
देखिए एंटी डायूरेटिक ऑप्शन ए यहाँ पे एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स हो गया, आपका एल्डोस्टेरोन हो गया, आपका थर्स्ट मैकेनिज्म हो गया। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी आपका राइट होगा, ऑल ऑफ द एबव। कहा जा रहा है कि बॉडी में वाटर और सोडियम का रेगुलेशन किसके एक्शन के द्वारा होता है, मतलब शरीर में पानी और सोडियम का जो नियमन है वो किस प्रक्रिया से होता है, तो ये ये सभी सारी प्रक्रियाओं से होता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा, ऑल ऑफ द एबव। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपकी स्क्रीन पर, ये रहा क्वेश्चन, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर एट को पढ़ें। What is the average, what is the average G F R of an adult? Guess करें क्या होगा इसका right answer, G F R. Comment box, comment box में जरूर बताएं जी एफ आर का पूरा नाम, ठीक है, जी एफ आर का पूरा नाम आप जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में हमें। What is the average G F R of an adult? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं, सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट होगा आपका, 180 लीटर पर डे, ठीक है, 180 लीटर पर डे, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। ये कह रहा था, क्वेश्चन कह रहा था कि एक वयस्क का औसत जी एफ आर क्या है, एक जो वयस्क पुरुष है, ठीक है, उसका औसत व्यास क्या है, जी एफ, जी एफ आर, ठीक है, एक वयस्क का औसत जी एफ आर क्या होता है, तो यहाँ पे 180 लीटर पर डे होता है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं एक्सप्लेन, ठीक है। तो यहाँ पे देखें कि दोनों किडनीज के द्वारा प्रति मिनट बनने वाली फिल्ट्रेट की अमाउंट जो होती है उसको जी एफ आर कहा जाता है। दोनों किडनी के द्वारा प्रति मिनट बनने वाली फिल्ट्रेट की अमाउंट को, जो अमाउंट होती है, मात्रा होती है, उसको जी एफ आर कहा जाता है, जो कि one twenty five M L पर मिनट अथवा 180 लीटर पर डे होती है। अगर मिनट की बात यहाँ पे की जाए तो 125 एम एल पर डे होती है, और अगर लीटर की बात की जाए तो 180 लीटर पर डे होती है, ठीक है। अगर मिनट में पूछता है, कहीं कहीं यहाँ पे नहीं दिया होता है, 180 लीटर पर डे नहीं दिया होता है, तो one twenty five M L per day भी दे सकते हैं, ऑप्शन पे ये भी दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम, क्योंकि यहाँ पे मिनट पे बात की गई है, 125 पर एम एल पर मिनट होती है, और यहाँ पे सारा दिन की बात की गई, पूरा दिन में कितना होता है, तो one eight eighty litre per day होता है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को, सिंपल क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। किडनी स्थित है, ठीक है, kidney is situated, kidney is situated, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। किडनी स्थित है, अब किडनी कहाँ पर स्थित है सभी को पता होगा, सिंपल क्वेश्चन है।
बचपन से आप पढ़ते आए हैं, जब से आप पढ़ रहे होंगे तब से आप पढ़ते ही आए हैं। हाई स्कूल में पढ़ा होगा, इंटर अगर जिसने इंटर से बायोलॉजी ली होगी वो उसने पढ़ा होगा, A N M G N M candidate और बीएससी नर्सिंग के सभी कैंडिडेट कैंडिडेट ने पढ़ा होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आसानी से आप आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे in abdominal cavity, option A आपका राइट होगा, इन एब्डोमिनल कैविटी, उदर गुहा में, ठीक है, उदर गुहा में। तो यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं कि किडनी एक पर्पल ब्राउन रंग के ऑर्गन्स का पेयर होता है। जो किडनी है वो एक पर्पल ब्राउन रंग के ऑर्गन्स का एक क्या होता है, पेयर होता है, अर्थात जोड़ा होता है, जो पेरिटोनियम के पीछे, जो पेरिटोनियम के पीछे अर्थात रेट्रो पेरिटोनियल, रेट्रो पेरिटोनियल अर्थात एब्डोमिनल कैविटी में स्थित होती है। या ब्लड प्लाज्मा में यूरिन बनाती है। यह क्या करती है, ब्लड प्लाज्मा जो है उसमें यूरिन बनाती है या रक्त प्लाज्मा से मूत्र का निर्माण करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर दस है, increased glucose tolerance is seen in, increased glucose tolerance is seen in, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका होगा हाइपोपिट्यूटरिज्म, ठीक है, हाइपोपिट्यूटरिज्म, पिट्यूटरिज्म, यहाँ पे हाइपर इंसुलिनिज्म, ठीक है, और हाइपोथायराइडिज्म। ऑप्शन यहाँ पे डी आपका राइट होगा, all of the above. Question कह रहा है आपके कि ग्लूकोज सहनशीलता में वृद्धि देखी गई है, ग्लूकोज सहनशीलता में वृद्धि देखी गई, intolerance, increased glucose, increased glucose tolerance is seen in, glucose सहनशीलता में वृद्धि देखी गई है तो इन सभी में देखी गई है, ठीक है। हाइपोपिट्यूरिज्म हो गया, हाइपर इंसुलिज्म हो गया और हाइपोथायराइडिज्म हो गया, ठीक है। उपरोक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि बॉडी की ग्लूकोज को एब्जॉर्ब व यूज करने की एबिलिटी अर्थात काज, यहाँ पे काज हाइपोग्लाइसीमिया को ग्लूकोज टॉलरेंस कहा जाता है। Glucose tolerance hypopituitarism due to low low growth hormones, जो आपका जीएच है, due to low growth hormones, hypo hypothyroidism, low hypothyroid thyroid hormones व हाइपर इंसुलिन, हाइपर इंसुलिज्म, हाई इंसुलिन। देखिए यहाँ पे आ, क्या कहा गया कि कहा जा रहा है कि जो ग्लूकोज सहनशीलता हाइपोपिट्यूटरिज्म, ठीक है, कम जीएच अर्थात ग्रोथ हार्मोन्स के कारण ग्लूकोज टॉलरेंस हाइपोपिट्यूटरिज्म जो आपका ड्यू टू, अब इस किसके कारण होता है, तो ये ग्रोथ हार्मोन्स जो होता है कम रिलीज होने के कारण होता है। अब यहाँ पे हाइपोथायराइडिज्म क्या होता है, तो लो थायराइड हार्मोन्स, ठीक है, थायराइड हार्मोन्स का कम, कम होना। और यहाँ पे हाइपर इंसुलिन, हाइपर मतलब हाई इंसुलिन में बढ़ जाता है, उच्च इंसुलिन में वृद्धि होती है। चलिए हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को। Diabetic foot is an example of, आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। डायबिटिक फूट किसका उदाहरण है? सिंपल क्वेश्चन है। डायबिटिक फूट जो है वो किसका उदाहरण है? अच्छा क्वेश्चन है, आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दें। डायबिटिक फूट किसका उदाहरण है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट होगा, वेट गैंग्रीन, ठीक है, गीला गैंग्रीन, वेट गैंग्रीन का उदाहरण है जो आपका डायबिटिक फूट है। डायबिटिक जो फूट है, डायबिटिक फूट, ये आपका वेट गैंग्रीन का उदाहरण है। अब यहाँ पे हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है, सॉरी यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें, एक्सप्लेन देख लेते हैं। यहाँ पे गैंग्रीन जो टिश्यू नेक्रोसिस और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण वेट होती है। गैंग्रीन जो टिश्यू नेक्रोसिस और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण गीली होती है। गैंग्रीन जो ऊतक परिगलन और जीवाणु संक्रमण का कारण या जीवाणु संक्रमण के कारण गीली होती है, उसे मॉइस्ट गैंग्रीन अथवा वेट गैंग्रीन कहा जाता है, ठीक है, उसे नम गैंग्रीन या फिर गीला गैंग्रीन कहा जाता है। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं कि डायबिटिक, डायबिटिक गैंग्रीन कुछ डायबिटिक मरीजों में लोअर एक्सट्रीमिटीज में वेस्कुलर इनसफिशियंसी, न्यूरोपैथी और इन्फेक्शन के कारण होती है। मधुमेह गैंग्रीन कुछ मधुमेह संबंधी लक्षणों में निचले छोरों में संवहनी अपर्याप्तता, न्यूरोपैथी और संक्रमण के कारण होती है। Diabetic foot is an example of wet gangrene. देखिए, जो मधुमेह रोगी का जो पैर है या पैर के गीले गैंग्रीन का एक उदाहरण है। मधुमेह रोगी का पैर गीले गैंग्रीन का एक उदाहरण है। Diabetic foot is an example of wet gangrene, ठीक है, जो आपका मधुमेह रोगी का जो पैर है वो गीले गैंग्रीन का एक उदाहरण है। हमारे लास्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है और सभी पूछे गए क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। The early predictor, the early predictor of diabetic neuropathy, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। मधुमेह अपवृक्कता का प्रारंभिक भविष्यवक्ता कौन है? अब आपको बताना है यहाँ पे प्रेडिक्टर कौन है, ठीक है, द अर्ली प्रेडिक्टर, यहाँ पे भविष्यवाणी जो करता है, ठीक है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि भविष्यवक्ता, the early predictor of diabetic neuropathy, मधुमेह अपवक्र अपवक्रता का प्रारंभिक भविष्यता कौन। अब आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, माइक्रो एल्बुमिन्यूरिया, ठीक है, मिन्यूरिया, माइक्रो एल्बुमिन्यूरिया, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, माइक्रो एल्बुमिन्यूरिया, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि यूरिन में एल्ब्यूमिन की अत्यधिक कम मात्रा, यूरिन में जो, जो आपका मूत्र है, मूत्र में एल्ब्यूमिन की अत्यधिक या कम मात्रा 24 घंटे, यहाँ पे कहा गया कि 30 से 300 milligram albumin in 24 hours urinary specimen के एक्सक्रिएशन को माइक्रो एल्ब्यूमिनेरिया कहा जाता है। कहने का मतलब है कि मूत्र में एल्ब्यूमिन की अत्यधिक मात्रा, अत्यधिक कम मात्रा 24 घंटे में मूत्र नमूने में 30 से 300 मिलीग्राम एल्ब्यूमिन के उत्सर्जन को माइक्रो एल्ब्यूमिनेरिया कहा जाता है। अब अगला पॉइंट है आपका डायबिटिक न्यूरोपैथी को, डायबिटिक जो न्यूरोपैथी है उसको डायग्नोज करने, डायबिटिक न्यूरोपैथी को डायग्नोज करने अथवा स्क्रीनिंग करने में spot urine sample, spot urine sample में एल्ब्यूमिन का मेजरमेंट करना कॉर्नर स्टोन अथवा पहला कदम होता है। मधुमेह संबंधी नेफ्रोपैथी का निदान करना या फिर स्क्रीनिंग करना, स्पॉट मूत्र के नमूने में एल्ब्यूमिन का माप करना आधारशिला या फिर पहला कदम होता है। ठीक है, मेजरमेंट करना या फिर कॉर्नर स्टोन करना पहला कदम होता है।
तो फ्रेंड्स, अगर किसी भी क्वेश्चन पे कहीं भी कोई प्रॉब्लम्स हो तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे आप पूछ सकते हैं, हमें आप क्वेश्चन करें। ठीक है, आठ सौ नब्बे इकतीस छः सौ अस्सी। ठीक है, वैसे हमारा जो ये व्हाट्सअप नंबर है, हमारा ग्रुप नंबर है, ये हमारा व्हाट्सअप ग्रुप नंबर है आठ सौ नब्बे इकतीस छः सौ अस्सी, यहाँ पे इकतीस है। ठीक है, आठ सौ नब्बे इकतीस छः सौ अस्सी ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। और देखिए हमारे जो अगर व्हाट्सअप नंबर से आप जुड़ते हैं तो यहाँ पे पर डे लाइव क्लासेस चलती हैं। ठीक है, free of cost live classes चलती हैं नाइन फोर्टी पी एम पर। देखिए नाइन फोर्टी पी एम पर तो चलती चलती हैं, कभी-कभी ये टाइम कम ज़्यादा भी हो जाता है। तो आप अगर हमारे व्हाट्सअप नंबर से जुड़ते हैं तो हम आपको लिंक के माध्यम से हम आपको सूचित कर देते हैं। जैसे ही क्लास स्टार्ट होती है हम ग्रुप में लिंक दे देते हैं, आप उस लिंक के माध्यम से लाइव हो सकते हैं और क्लास का आनंद ले सकते हैं। ठीक है, आप अच्छे से अपनी पढ़ाई करें। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय बाय एंड टेक care.